नैनीताल हाईकोर्ट ने प्रदेश में समय के भीतर पंचायत चुनाव नहीं कराने के खिलाफ दायर जनहित याचिका की सुनवाई करते हुए सरकार से शुक्रवार तक जवाब पेश करने को कहा है। मामले की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश रमेश रंगनाथन और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा की खंडपीठ में हुई। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के अधिवक्ता द्वारा कोर्ट को अवगत कराया गया है कि 2010 के एक चुनाव से जुड़ी जनहित याचिका में मुख्य सचिव द्वारा कोर्ट में एक शपथ पत्र दिया गया था कि आने वाले समय में पंचायत चुनाव निर्धारित समय के भीतर किए जाएंगे और भविष्य में प्रशासकों की नियुक्ति नहीं की जाएगी। कोर्ट ने इस पर सरकार से पूछा है कि पूर्व के आदेश का पालन क्यों नहीं किया गया। हाईकोर्ट ने सरकार जवाब मांगा है कि पंचायत चुनाव को लेकर याचिका दायर की गई थी, जिसमें समय से चुनाव कराने की मांग की गई थी याचिका में, जिसके बाद अब कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। पंचायत चुनाव समय से नहीं हो रहे थे, जिसको लेकर लगातार दबाव बन रहा था और याचिका दायर की गई थी नैनीताल हाई कोर्ट में, जिसके बाद अब इस याचिका पर कोर्ट ने संज्ञान लिया है और सरकार से जवाब मांगा है। पंचायत चुनाव को लेकर जनहित याचिका पर सुनवाई हुई और इसमें हाईकोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है और समय पर चुनाव न कराने को लेकर जवाब मांगा है।